कल के पार्लियामेंट में जो जो कल हुआ उसमें आपको क्या लगता है, इससे जनता को क्या फायदा मिला?
देखिए, इससे 2019 के लोकसभा चुनाव का एजेंडा सेट हुआ है। प्रधानमंत्री जी ने अपने भाषण में अपनी सरकार की उपलब्धियां बताई, विपक्ष पर हमले किए और उन्होंने एक तरह से तय कर लिया कि 2019 में लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री किन तेवरों के साथ जाएंगे, भाजपा किन तेवरों के साथ जाएगी। उसी तरह राहुल गांधी ने जिस तरह से बड़े आक्रामक शैली में अपना भाषण दिया और उसके बाद जाके जिस तरह प्रधानमंत्री जी से वो गले मिले, वो सारा संदेश उन्होंने दिया कि कांग्रेस अपने एजेंडे को लेकर किस तरह से जाएगी। तो 2019 की पटकथा है वो कल के अविश्वास प्रस्ताव की बहस के दौरान लिखी गई। एक दूसरा, इससे एक चीज़ और तय हुई कि अगर आप पूरा मत विभाजन देखें तो जिस तरह ए आई I D M के ने साथ दिया है हाउस के अंदर बीजेपी का, सरकार का, एनडीए का, तो अगले लोकसभा चुनाव में तमिलनाडु में भाजपा और ए आई डी एम के गठबंधन की संभावना बहुत बढ़ गई है। शिवसेना जिस तरह से बाहर रही, तमाम प्रयासों के बावजूद शिवसेना जो है वो वोटिंग में नहीं आई, उसने बाइकआउट किया पूरे अविश्वास प्रस्ताव की बहस का। तो कहीं ना कहीं इससे भी मैसेज गया कि बीजेपी और शिवसेना के बीच में अभी सब कुछ ठीक नहीं हुआ है। तो कुल मिलाकर के ये परिदृश्य एक हम लोगों के सामने आया है। रही जनता के फायदे की बात, तो जनता के सामने जो जनता के तमाम सवाल हैं उनको विपक्ष ने उठाया और सरकार ने उसका जवाब दिया, इसका सीधा प्रसारण हुआ। तो एक तरह से जनता को ये भी समझने का मौका मिला कि सरकार कहाँ टिकी हुई है और विपक्ष के जो आरोप हैं उनमें कितना दम है।
क्या राहुल गांधी ने कल सरकार को घेर लिया अपने भाषण से, आपको क्या लगता है?
देखिए, कोशिश तो उन्होंने पूरी की घेरने की और मुझे लगता है बहुत आक्रामक तरीके से उन्होंने सारे मुद्दे उठाए। ये अलग बात है कि चूंकि समय कम था, कांग्रेस को सिर्फ अड़तीस मिनट अलॉटेड थे, उसमें उन मुद्दों को लेकर के वो शायद और भी प्रभावी तरीके से बात कर सकते थे, कुछ और कागज़ और तथ्य रख सकते थे जो शायद नहीं रख पाए, लेकिन फिर भी उन्होंने कमोबेश वो सारे मुद्दे उठाए जो कांग्रेस उठाना चाहती थी और जो विपक्ष अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए और जनसभाओं के जरिए हमेशा राहुल गांधी उठाते रहे हैं और उनकी एक शिकायत रही है कि मीडिया में उनको कवरेज नहीं मिलता, उन्होंने संसद में उठा करके एक तरह से वो कवरेज भी लिया। दिन भर जिस तरह से राहुल गांधी को दिखाया हम सारे टीवी चैनलों ने और मैं भी बहस में था, तो वो वो एक फ़ायदा तो कांग्रेस पार्टी को मिला ही है।
जिस तरह से वो स्पीच खत्म करने के बाद प्रधानमंत्री से गले मिलने गए, उसको आप क्या कहेंगे?
देखिए, हुआ तो पहली
पे आ, आ, सुमित्रा महाजन ने बाद में कहा कि जो है ये प्रधानमंत्री की गरिमा का सवाल है, आप इस तरह से नहीं कर सकते, तो क्या ये ठीक था या गलत था?
देखिए, सुमित्रा जी लोकसभा अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो कहा है वो उनकी बात है, उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, मुझे करनी भी नहीं चाहिए क्योंकि, लेकिन ये ज़रूर है कि राहुल गांधी ये पहली बार विपक्ष का कोई नेता अपने भाषण के बाद सीधे प्रधानमंत्री के पास जाके गले मिला हो, ये पहली बार हुआ है। लेकिन मुझे लगता है इसमें कोई अशोभनीय या अप्रिय दृश्य नहीं था। अशोभनीय दृश्य वो होता है जब सांसद एक दूसरे के खिलाफ जो है बाहें चढ़ा करके मारने दौड़ते हैं। अशोभनीय दृश्य वो होता है जब संसद में नोट उछाले जाते हैं। अशोभनीय दृश्य वो होता है जब स्प्रे करके कोई सांसद जो है संसद का माहौल खराब करता है, हैं। अशोभनीय दृश्य तब होता है जब हंगामा शोर होता है और अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया जाता है। ये मुझे नहीं लगता कोई अप्रत्याशित जरूर था, अप्रत्याशित दृश्य था, लेकिन जिस तरह से राहुल गांधी गए और उन्होंने जाकर प्रधानमंत्री के गले लगे और आशीर्वाद लिया और फिर प्रधानमंत्री मोदी ने उनको बुलाया और बुला के हाथ मिलाया और उनकी पीठ ठोकी, तो उसमें मुझे कहीं अशोभनीयता नहीं दिखती, कोई अश्लीलता या कोई असभ्यता नहीं लगती। एक शिष्टाचार है, ठीक है, पहली बार हुआ है, लेकिन एक शिष्टाचार था। अब वो उसको आप राजनीतिक स्टंट कह लीजिए, राजनीतिक इवेंट कह लीजिए, वो ठीक है, नेता लोग इस तरह करते हैं, लेकिन मुझे उसमें ऐसा कोई आपत्तिजनक नहीं लगा। लेकिन हाँ, अब जहाँ तक प्रोटोकॉल और मर्यादा की बात है, उसके बारे में लोकसभा स्पीकर ज़्यादा बेहतर हम सबसे जानती हैं।
प्रधानमंत्री के भाषण को आप किस तरह से देखेंगे, कितने नंबर देंगे दस में उनको?
देखिए, नंबर तो मैं बिल्कुल नहीं देता इन सब चीज़ों में। प्रधानमंत्री ने अपना पूरा समय लिया, पूरा भाषण दिया, उन्होंने विपक्ष के द्वारा उठाए गए सारे सवालों का जवाब दिया और अपनी चिर परिचित शैली में उन्होंने नामदार और कामदार शब्द का भी प्रयोग किया। फिर साथ में उन्होंने जो भागीदारी और चौकीदारी वाली बात थी उस पर उन्होंने राहुल गांधी को जवाब दिया और घेरा कि हाँ मैं चौकीदार भी हूँ और भागीदार भी हूँ जनता के दुख दर्द में। तो उनकी एक अपनी वक्रता शैली है। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री अपनी बात कहने में सफल रहे और राहुल गांधी अपनी बात कहने में सफल रहे, और इसलिए अब जनता को तय करना है कि जनता किसके साथ जाती है। इसलिए मैंने कहा कि 2019 की पटकथा जो है इस अविश्वास प्रस्ताव के जरिए लिखी जा चुकी है।
मतलब दोनों टीमों ने अच्छा खेल दिखाया, टाई हो गया मैच कल, मैदान किसी ने नहीं मारा।
नहीं नहीं, मैदान तो जाहिर है 325 वोट अगर सरकार के पक्ष में गए हैं तो सरकार जीती है। आप इसको फ्रांस और क्रोएशिया का मैच कह सकते हैं फीफा में कि फ्रांस ने जीता कप और क्रोएशिया ने जीता दिल। तो उस तरह विपक्ष ने भी अपनी बात कही, विपक्ष के और नेताओं का, अब सलीम साहब जो सीपीएम के थे उनका भाषण मैंने सुना, बड़ा अच्छा बोले, तो अपनी बात रखी उन्होंने। इस तरह से राहुल गांधी ने रखी और फारूक अब्दुल्ला साहब ने भी बड़ा भावुक भाषण दिया। सत्ता पक्ष की तरफ से राकेश सिंह बोले, राजनाथ सिंह भी बोले, उन्होंने अपनी बात रखी प्रधानमंत्री। तो मैं वही कह रहा हूँ, ये फ्रांस और क्रोएशिया जैसा फीफा मैच था जिसमें दोनों ने अपने अपने तरीके से स्कोर किया। नंबर गेम चूंकि सरकार के साथ था और सरकार ने को जो हम लोग अंदाज लगा रहे थे कि 312 या 314 वोट एनडीए के साथ हैं, लेकिन उस शिवसेना को मिला के थे। शिवसेना के माइनस होने के बाद सरकार की स्थिति थोड़ी सी नीचे आती नंबर गेम में, वो शायद दो सौ अट्ठानवे, दो सौ छियानवे के आसपास रहती, लेकिन एआईडीएमके ने उनके जो सैंतीस सांसद हैं उनका समर्थन देकर उस संख्या बल को बढ़ा दिया। तो इस तरह से जीत तो सरकार की हुई सदन में, लेकिन हाँ विपक्ष भी अपनी बात कहने में सफल रहा।